Good morning everyone, welcome back to the channel. So इस वीडियो में हम मिलिट्री एक्सरसाइजेस के बारे में देखने वाले हैं 2022 में जितनी भी कंडक्ट की गई इस पूरे एक साल के दौरान जनवरी से लेकर अभी तक। ठीक है, टॉप 70 क्वेश्चन हम इसमें देखने वाले हैं और शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन है, exercise SIMBEX 2022 has been conducted by India and which country. Exercise SIMBEX जो है ये इंडिया और सिंगापुर के बीच कंडक्ट की जाती है। आप इसको नाम से भी याद रख सकते हैं, मतलब इसको ये जो एब्रीविएशन है इससे याद रख सकते हैं। S for Singapore, I for India, M maritime bilateral exercise. ठीक है, और डिटेल में देखिए ये तो बता ही दिया मैंने फुल फॉर्म इसकी। Conducted in two phase. First phase जो है विशाखापट्टनम में हुआ, second phase Bay of Bengal में कंडक्ट किया गया। यहाँ आप मैप में लोकेशन देख रहे होंगे सिंगापुर की, और यहीं पर है मलक्का स्ट्रेट जिसको अक्सर आप न्यूज़ में देखते हैं। Let's move on to next question, that is air exercise Garud 7 has been conducted by India and which country. Garud exercise जो है ये इंडिया और फ्रांस के बीच कंडक्ट की जाती है। अभी जो 2022 में हुआ है सेवन्थ एडिशन था गरुड़ एयर एक्सरसाइज का बिटवीन इंडिया एंड फ्रांस। कहाँ पर हुई? जोधपुर राजस्थान में। इंडियन एयरफोर्स की तरफ से इसमें पार्टिसिपेट किया S U thirty M K I, Rafale ने, एल सी ए तेजस ने और जैगुआर फाइटर एयरक्राफ्ट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, eighteenth edition of exercise Yudh Abhyas has been conducted in which state. Okay, तो यहाँ पर जो ये जो ऑप्शंस हैं ये गलत हो गए हैं। Yudh Abhiyash लास्ट क्वेश्चन के I think options आ गए हैं ना। Yudh Abhiyash जो है एक्सरसाइज ये इंडिया और यूएसए के बीच होती है और एटीन्थ एडिशन जो इसका है ये उत्तराखंड में कंडक्ट किया गया था। ठीक है, 2022 में। तो Yudh Abhiyash 2022 ये एक आर्मी एक्सरसाइज है between India and USA. Location कहाँ पर ये हुआ 2022 में? उत्तराखंड औली में। नेक्स्ट देखें अदर एक्सरसाइज इन न्यूज़ जो रही हैं, एक्सरसाइज ऑस्ट्रा हिंद हिंद जो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुई या की जाती है, कहाँ पर हुई? राजस्थान में हुई। एक्सरसाइज अग्नि वॉरियर इंडिया और सिंगापुर के बीच, ये महाराष्ट्र में कंडक्ट की गई। एक्सरसाइज हरिमऊ शक्ति इंडिया और मलेशिया के बीच होती है। ठीक है, और इसको कंडक्ट किया गया मलेशिया में। एक्सरसाइज गरुड़ शक्ति इंडिया और इंडोनेशिया के बीच है। एक्सरसाइज काजिंद जो है इंडिया और कजाकिस्तान के बीच है। ज़्यादातर एक्सरसाइज का ऐसा होगा कि आप नाम से पहचान जाएंगे कि किन दो देशों के बीच है, क्योंकि मोस्टली उन दे, दोनों देशों के नाम से ही एब्रीवेशन कर दिया जाता है उसका। बट कुछ आपको जो अलग है वो याद रखने की ज़रूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country hosted Malabar exercise 2022। Malabar exercise जो है ट्राईलेटरल एक्सरसाइज है, मतलब ट्राईलेटरल अभी तक थी लेकिन क्वाड कंट्रीज अभी सभी इसमें शामिल है। क्वाड कंट्रीज़ के बीच एक्सरसाइज की जाती है।
और ये जो हुई 2022 में जापान में इसको कंडक्ट किया गया। कौन सा एडिशन था? ट्वेंटी सिक्स जापान के योकोसुका में इसे किया गया कंडक्ट और इसमें पार्टिसिपेट किया क्वाड कंट्रीज़ ने। कौन सी हैं चार? इंडिया, यूएसए, जापान, ऑस्ट्रेलिया। अच्छा, एक अभी रिसेंटली फॉर्म हुआ है वेस्टर्न क्वाड जिसको कहा जाता है, उसमें कौन कौन सी कंट्री शामिल है, ये आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, तो इसको कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Which INS participated in seventh edition of IBSAMAR, a joint multinational maritime exercise? IBSAMAR जो है ये आपको क्वेश्चन में मिल गया कि एक joint multinational maritime exercise है। 2022 में सेवेंथ एडिशन इसका था। और कौन से I S I N S ने इसमें पार्टिसिपेट किया? तो I N S Tarkash जो है इसने पार्टिसिपेट किया। इब्सामार की अब फुल फॉर्म देखते हैं क्या है, India Brazil South Africa maritime exercise. ठीक है, कहाँ पर कंडक्ट हुई? पोर्ट एलिजाबेथ जो है साउथ अफ्रीका का, यहाँ पर इसे कंडक्ट किया गया और भारत की तरफ से I N S तरकश ने इसमें भाग लिया। पोर्ट एलिजाबेथ कहाँ है, इसकी लोकेशन देख लेते हैं, तो बिल्कुल साउथ में आपको साउथ अफ्रीका के दिख जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, steadfast noon annual nuclear exercise has been conducted by, किसके द्वारा कंडक्ट की गई steadfast noon annual nuclear exercise? तो ये नाटो के द्वारा कंडक्ट की गई। नाटो क्या है? North Atlantic Treaty Organization, world की लार्जेस्ट मिलिट्री अलायंस है। उन्नीस सौ उनचास, नाइनटीन फोर्टी नाइन में इसको फॉर्म किया गया था। हेडक्वार्टर है ब्रसेल्स बेल्जियम में। तीस कंट्रीज़ इसकी मेंबर हैं और लेटेस्ट कौन है जो मेंबर बना है? नॉर्थ मैसेडोनिया। इसके अलावा दो कंट्रीज़ और हैं जिन्होंने इसका भाग बनने के लिए, मेंबर बनने के लिए अपनी इच्छा जताई है और प्रोसीजर अभी जारी है, लेकिन ऑफिशियली अभी वो पार्ट नहीं बने हैं, इसलिए तीस कंट्रीज़ हम इसको इसकी मानेंगे। Which country hosted S C O anti terror exercise? S C O anti terror exercise इसको होस्ट किया इंडिया ने। ये जो एक्सरसाइज है multilateral joint anti terror exercise है, कहाँ हुई? मानेसर हरियाणा में ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई। इसमें पाकिस्तान ने भी पार्टिसिपेट किया, क्योंकि आपको पता होगा एस सी ओ में इंडिया और पाकिस्तान दोनों ही इसके मेंबर्स हैं। एस सी ओ समिट 2022 ये काफ़ी फेमस रही थी, समरकंद उज्बेकिस्तान में ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई थी। और अब आप लोगों को ये बताना है नेक्स्ट एक्सरसाइज जो है एस सी ओ की वो कहाँ होने वाली है। Exercise Prasthan has been conducted by which of the following? Exercise Prasthan जो है वो कंडक्ट की गई इंडियन नेवी के द्वारा। ठीक है, exercise Prasthan offshore security exercise है, conducted by Eastern Naval Command. ये ईस्टर्न नेवल कमांड, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? विशाखापट्टनम में है। जो सदर्न नेवल कमांड है उसका हेडक्वार्टर है कोची में और वेस्टर्न नेवल कमांड का हेडक्वार्टर है मुंबई में। Indian Army and Indian Air Force conducted joint exercise Gagan Strike in which state? Gagan Strike, पहले तो ये याद रखिए कि जॉइंट एक्सरसाइज है किसके बीच? इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स के बीच। और कौन से स्टेट में इसको कंडक्ट किया गया 2022 में? तो ये स्टेट है पंजाब।
Naval exercise JIMEX 2022 has been conducted by India and which country? JIMEX जो है इंडिया और जापान के बीच एक्सरसाइज है, ये भी नाम से आप जे आई है, जे से जापान, आई से इंडिया, ठीक है। जिमेन दो, जिमेक्स 2022 Japan India maritime exercise six edition 2022 में था, होस्टेड बाय इंडियन नेवी, कहाँ पर? बे ऑफ बंगाल में। Which country hosted naval exercise Kakadu 2022? Kakadu 2022 exercise जो है ऑस्ट्रेलिया के द्वारा ये होस्ट की गई नेवल एक्सरसाइज है, याद रखिएगा। और थीम क्या थी इसकी? Partnership, leadership, friendship. Participated from India, India से किसने पार्टिसिपेट किया? आईएनएस सतपुड़ा ने। और आईएनएस सतपुड़ा के अलावा P eighty one maritime patrol aircraft जो कि यूएसए के बोइंग के द्वारा बनाया गया है, यूएसए में कंपनी है बोइंग, उसके द्वारा, इन दोनों ने ही इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेट किया। कौन सी एक्सरसाइज में? काकाडू 2022। किसने होस्ट की? ऑस्ट्रेलिया ने की। Which Indian armed force conducted the Parvat Prahar exercise? Parvat Prahar exercise जो है ये इंडियन आर्मी के द्वारा कंडक्ट की गई, कहाँ पर? लद्दाख में। Where has exercise SAREX 2022 been conducted? SAREX 2022 जो है ये चेन्नई में कंडक्ट की गई। एक्सरसाइज सारेक्स 2022 ये जो है national maritime search and rescue exercise है, चेन्नई में कंडक्ट की गई by Indian coast guard. Exercise Vajra Prahar 2022 has been conducted between India and which country? Vajra Prahar, Prahar जो है इंडिया और यूएसए के बीच एक एक्सरसाइज है और 2022 में इसका थर्टीन्थ एडिशन था, इंडिया यूएसए के बीच होती है। कहाँ पर हुई? बकलोह, हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। Exercise WINBEX 2022 has been conducted between India and which country? WINBEX exercise जो है इंडिया और वियतनाम के बीच कंडक्ट की जाती है। अभी 2022 में थर्ड एडिशन हुआ of Vietnam India bilateral army exercise जिसका नाम है विनबेक्स। कंडक्ट कहाँ पर हुई? चंडी मंदिर हरियाणा के अंदर ये कंडक्ट की गई थी। वियतनाम आप ये देख रहे होंगे मैप में, जिसकी कैपिटल क्या है? हनोई है और करेंसी यहाँ पर डोंग इस्तेमाल की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India has been conducted exercise Al Najah four with which country? तो अल नजाह फोर जो है ये एक्सरसाइज इंडिया और ओमान के बीच कंडक्ट की जाती है। इसके बारे में थोड़ी बात करें तो ये एक जॉइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज है, फोर्थ एडिशन 2022 में था। कहाँ हुआ? Mahajan field firing range Bikaner में ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई। इसमें फोकस किया गया counter terrorism, regional security and peace keeping operations पर।
Udar Shakti exercise has been conducted between India and which country? Udar Shakti exercise जो है ये इंडिया और मलेशिया के बीच कंडक्ट की गई। ठीक है, एक बायलैटरल एक्सरसाइज है। इंडियन एयरफोर्स की तरफ से इसमें Sukhoi S U thirty M K one और सी सेवनटीन एयरक्राफ्ट ने इसमें पार्टिसिपेट किया। ये आप मलेशिया को मैप में देख रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, who conducted pan India satellite communication exercise X Skylight? Exercise Skylight जो है इंडियन आर्मी के द्वारा ये कंडक्ट की गई। इसके बारे में देखते हैं। स्काईलाइट है इसका नाम एक्सरसाइज का, conducted by Indian army to test satellite based system. Indian army to have its own multi band satellite with added security features by 2025। तो याद रखिएगा एक्सरसाइज स्काईलाइट किसकी है? इंडियन आर्मी की। Which country has conducted Vostok 2022 military exercise? Vostok exercise जो है रशिया के द्वारा कंडक्ट की जाती है। 2022 में आ, ये जो Military exercise हुई रशिया में कंडक्ट की गई। पार्टिसिपेट इसमें किया इंडिया ने, चाइना ने, लाओस, मंगोलिया, निकारागुआ और सीरिया ने। Which country hosted Ulchi freedom shield military exercise? ये जो है उल्ची फ्रीडम शील्ड सैन्य अभ्यास या Military exercise ये साउथ कोरिया में कंडक्ट की गई। उल्ची फ्रीडम शील्ड ये एक जॉइंट मिलिट्री ड्रिल्स है conducted between USA and South Korea. Exercise Khanjar 2022 has been conducted between India and which country? Khanjar जो है इंडिया और किर्गिस्तान के बीच कंडक्ट की जाती है। डिटेल देख लेते हैं। ये एक joint special forces exercise exercise है, नाइन्थ एडिशन था 2022 में, इंडिया और किर्गिस्तान के बीच होती है। और ये कहाँ पर हुई? Special forces training school Bakloh Himachal Pradesh में इसे कंडक्ट किया गया। ये आप किर्गिस्तान को मैप में देख सकते हैं, जिसकी कैपिटल है बिश्केक और करेंसी यहाँ पर सोम इस्तेमाल की जाती है। Exercise Sampriti X has been conducted between India and which country? तो संप्रीति एक्सरसाइज जो है इंडिया और बांग्लादेश के बीच कंडक्ट की जाती है। ये एक जॉइंट मिलिट्री ट्रेनिंग एक्सरसाइज है between India and Bangladesh, being conducted at Jessore military military station Bangladesh. तो 2022 में बांग्लादेश में कंडक्ट की गई। रिसेंटली एक्सरसाइज बोंगो सागर जो है ये भी इंडिया और बांग्लादेश के बीच में कंडक्ट की गई थी। बांग्लादेश को आप मैप में यहाँ देख सकते हैं, इंडिया और म्यांमार से इसका बॉर्डर शेयर होता है। Exercise Dharma Guardian 2022 has been conducted between India and which country? तो ये धर्म गार्जियन जो है इंडिया और जापान के बीच कंडक्ट की जाती है। ये एक जॉइंट Military exercise है, थर्ड एडिशन था 2022 में। कहाँ हुआ? कर्नाटका में, between India and Japan. Dharma Guardian जो है exercise being conducted in India since 2018, 2018 से इंडिया में ही ये कंडक्ट की जा रही है। Exercise Dustlik has been conducted by India and which country? तो दस्तलिक जो है इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच एक एक्सरसाइज है, जॉइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज है। और कहाँ पर हुई? 2022 में उज्बेकिस्तान में कंडक्ट हुई थी।
लास्ट एडिशन उत्तराखंड के रानीखेत में हुआ था, पिछले साल जो हुआ था, इस बार उज़्बेकिस्तान। और ये आप ये आप मैप में देख रहे होंगे उज़्बेकिस्तान, जिसकी कैपिटल है ताशकंद। अरल सागर यहीं पर एक लोकेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है exercise Lamitiye 2022 has been conducted by India and which country. Lamitiye जो है इंडिया और सेशल्स के बीच एक एक्सरसाइज है, एक जॉइंट Military exercise है। नाइन्थ एडिशन था 2022 में और कहाँ पर हुआ? सेशल्स डिफेंस एकेडमी में हुआ 22 से 31 मार्च के बीच में और 2001 से इसे कंडक्ट किया जाता है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे इंडियन ओशन का पूरा मैप यहाँ पर आपके सामने। यहाँ पर ये कंट्री है सेशल्स, जिसकी कैपिटल है विक्टोरिया। करेंसी यहाँ पर रुपी यूज़ की जाती है। Exercise Varun 2022 has been conducted between India and which country. तो वरुण जो है इंडिया और फ्रांस के बीच कंडक्ट की जाती है। बीसवां एडिशन था, twentieth edition. Bilateral naval exercise है बिटवीन इंडिया एंड फ्रांस और कहाँ पर हुई? अरेबियन सी में हुई है। Exercise Khan Quest 2022 has been conducted in which country. तो ये एक्सरसाइज खान क्वेस्ट जो है ये मंगोलिया में कंडक्ट की गई, ठीक है। और 16 कंट्रीज़ ने इसमें पार्टिसिपेट किया, इंडियन आर्मी ने भी पार्टिसिपेट किया और एक्सरसाइज नोमैडिक एलिफेंट जो है ये इंडिया और मंगोलिया के बीच में ही है, ठीक है। नेक्स्ट मंगोलिया को ये आप मैप में देख सकते हैं, उलान बातार इसकी कैपिटल है। Where has first edition of I O N S maritime exercise 2022 यानी कि इमेक्स 2022 हैज़ बीन कंडक्टेड। तो ये जो एक्सरसाइज है गोवा में पहला एडिशन इसका कंडक्ट किया गया। आई ओ एन एस क्या है? Indian Ocean naval symposium maritime exercise 2022 की दो फेज़ में इसको कंडक्ट किया गया। पहला एडिशन था जो इसका फर्स्ट फेज़ है मार्मागांव पोर्ट जो है गोवा का, वहाँ कंडक्ट किया गया और सेकेंड फेज़ अरेबियन सी में। आई ओ एन एस जो है इंडियन ओशन नेवल सिम्पोजियम, इसको 2007 में इस्टेब्लिश किया गया था और अभी 2022 में एक मैरीटाइम एक्सरसाइज इसकी कंडक्ट की गई है पहली बार, जो सक्सेसफुली कंडक्ट हुई है दो फेज़ में। India has successfully conducted exercise Eastern Bridge six with which country. तो ईस्टर्न ब्रिज एक्सरसाइज जो है इंडिया और ओमान के बीच कंडक्ट की जाती है और कहाँ पर हुई? एयरफोर्स स्टेशन जोधपुर राजस्थान के अंदर। Bilateral exercise Bongo Sagar has been conducted between India and which country. Bongo Sagar हमने पहले भी देखा है इंडिया और बांग्लादेश के बीच ये कंडक्ट की जाती है। अभी थर्ड एडिशन था 2022 में, conducted between Indian navy and Bangladesh navy. Location कहाँ पर? पोर्ट मोंगला बांग्लादेश में ये हुआ। इंडिया की तरफ से इसमें पार्टिसिपेट किया I N S कोरा ने और I N S Sumedha ने, ठीक है। कोरा जो है ये गाइडेड मिसाइल कॉर्वेट है और सुमेधा ऑफशोर पेट्रोल वेसल है। Where has Indian Navy's exercise Milan 2022 begin? तो एक्सरसाइज मिलान जो है इंडियन नेवी की एक्सरसाइज है और ये विशाखापट्टनम में कंडक्ट की गई। लोकेशन विशाखापट्टनम। इसमें 40 नेशन की नेवी ने, 40 देशों की नेवी ने इसमें पार्टिसिपेट किया। थीम इसकी क्या थी? Camaraderie, camaraderie, cohesion and collaboration, ये इसकी थीम थी। एम क्या है? To project India as a responsible maritime power to the world. और ये जो एक्सरसाइज है उन्नीस सौ पचानवे से कंडक्ट की जा रही है, 2022 में भी हुई विशाखापट्टनम में। Exercise Defender Europe 2022 and Swift Response 2022 related to which of the following? तो ये जो एक्सरसाइजेज हैं नाटो से रिलेटेड हैं, नाटो की एक्सरसाइज हैं ये दोनों ही, और पोलैंड और अदर एट कंट्रीज़ में इन्हें कंडक्ट किया गया। Exercise Nat Pol Rex eight has been conducted by which of the following? Nat Pol Rex exercise जो है इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा ये आयोजित की गई, कंडक्ट की गई। इसके बारे में देखते हैं तो ये एक national level pollution response exercise है। इसका एट्थ एडिशन था 2022 में, conducted by Indian coast guard. कहाँ पर? मोरमुगाओ हार्बर, गोवा में। Exercise Linux has been conducted between India and which country? तो लिनक्स जो है इंडिया और श्रीलंका के बीच है। बायलैटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज है, नाइन्थ एडिशन इसका था। ये दो फेज़ में कंडक्ट की जा आ, की गई। First phase Visakhapatnam, second phase Bay of Bengal. Indian Navy ने प्रेजेंट किया आईएनएस किर्च को इसमें अ गाइडेड मिसाइल कॉर्वेट। और इसके अलावा एक्सरसाइज मित्र शक्ति जो है ये भी इंडिया और श्रीलंका के बीच कंडक्ट की जाती है। Indian Army conducted Suraksha Kavach two exercise with which states police? Suraksha Kavach exercise जो है महाराष्ट्र पुलिस के साथ इंडियन आर्मी ने कंडक्ट की है। Where has Wings India 2022 air show started? Wings India 2022 ये एयर शो हैदराबाद में शुरू किया गया। ये एशिया का लार्जेस्ट सिविल एविएशन इवेंट है। फिफ्थ एडिशन इसका अभी कंडक्ट हुआ। कहाँ पर? बेगमपेट एयरपोर्ट हैदराबाद में। Organised by Ministry of Civil Aviation and FICCI, that is Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. इसकी थीम क्या थी? India at 75, new horizon for aviation industry. Next question पर आते हैं। Sea Dragon exercise 2022 has been begin in which ocean? Sea Dragon exercise जो है ये पैसिफिक ओशियन में कंडक्ट किया गया। इसके बारे में देखें तो ये है एक multilateral anti submarine warfare exercise. कहाँ पर हुआ? गुआम, जो कि एक यूएस का आइलैंड है, वहाँ पर हुआ पैसिफिक ओशियन में। इसमें पार्टिसिपेट किया छः कंट्रीज़ की नेवी ने, USA, India, Australia, Canada, Japan and South Korea. और इसमें से चार, छः कंट्रीज़ में से चार ऐसी हैं जो क्वाड के मेंबर हैं। कौन सी हैं? यूएसए, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान। इसके अलावा कनाडा और साउथ कोरिया ने इसमें पार्टिसिपेट किया सी ड्रैगन एक्सरसाइज।
मल्टीनेशन एक्सरसाइज जिसका नाम है exercise Cobra Warrior 22 was conducted in which country? Cobra Warrior ये यूके में कंडक्ट की गई। इंडिया की तरफ से इंडियन एयरफोर्स के एलसीए तेजस ने इसमें पार्टिसिपेट किया। अभी 2021 का रिवीजन कर लेते हैं तो फोर्थ एडिशन ऑसिंडेक्स फोर ये किसके बीच होती है? ऑसिंडेक्स ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच में। काजिंद ये इंडिया और कजाकिस्तान के बीच में है। इन यूनेफोर ये जो है जॉइंट नेवल एक्सरसाइज है between India and European Union, Gulf of Aden में ये कंडक्ट की गई थी 2021 में। मल्टीनेशनल Military exercise जिसका नाम है शांतिर ओग्रोशेना ये बांग्लादेश में हुई। ला पेरोज जो है मल्टीलेटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज है, पहली बार कंडक्ट हुई कहाँ पर? ईस्टर्न इंडियन ओशन रीजन में। इसमें France, India, Australia, India, USA, Australia, Japan इन्होंने पार्टिसिपेट किया। उसके बाद है इंदिरा 2021 इंडिया और रशिया के बीच ये एक्सरसाइज हुई। मित्र शक्ति इंडिया और श्रीलंका के बीच में एक्सरसाइज, शक्ति इंडिया और फ्रांस के बीच में, दोनों में डिफरेंस समझिएगा। मित्र शक्ति श्रीलंका के साथ, सिर्फ शक्ति जो है इंडिया और फ्रांस के बीच। Third edition of exercise Samudra Shakti ये इंडिया और इंडोनेशिया के बीच हुआ, तो यहाँ भी शक्ति है लेकिन ये कौन सी? समुद्र शक्ति इंडिया और इंडोनेशिया। फिर है सूर्य किरण, ये जॉइंट Military exercise है between India and Nepal. Zair Al Bahr India और कतर के बीच एक नेवल एक्सरसाइज है। जायद तलवार ये इंडिया और यूएसए यूएई के बीच में एक एक्सरसाइज है। नेक्स्ट है कोंकण एक्सरसाइज जो है इंडिया और यूके के बीच है, इंग्लिश चैनल में 2021 में कंडक्ट की गई थी। अल मोहद अल हिंदी ये जो है इंडिया और सऊदी अरबिया के बीच एक नेवल एक्सरसाइज है। एक्सरसाइज मालाबार क्वाड कंट्रीज़ की एक्सरसाइज है। खंजर, खंजर जो है इंडिया और किर्गिस्तान के बीच है, बायलैटरल Military exercise है और 2021 में बिश्केक में ये हुई थी। वज्र प्रहार ये joint military exercise between India and USA Himachal Pradesh में 2021 में कंडक्ट की गई थी। फिर है desert knight 21 exercise between India and France, air force की एक्सरसाइज है, जोधपुर राजस्थान में 2021 में हुई थी। उसके बाद है desert flag six multilateral military exercise hosted by UAE, दोनों में डिफरेंस समझिएगा। Fifteenth edition of bi biennial trilateral coast guard exercise जिसका नाम है दोस्ती, इंडिया, मालदीव और श्रीलंका के बीच में ये एक्सरसाइज हुई थी। फिर है सिटमेक्स, सिंगापुर, इंडिया, थाईलैंड की मैरीटाइम एक्सरसाइज है, conducted in the Andaman Sea 2021 में। Six edition of Ajay warrior exercise India और यूके, यूके के बीच में होता है, अजय वॉरियर इंडिया यूके, और यूके में ही ये हुआ था, यूके यानी कि उत्तराखंड में, ठीक है। कुछ और इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज को रिवाइज कर लेते हैं तो गरुड़ शक्ति इंडिया और इंडोनेशिया के बीच होती है। एक्वेरियन इंडिया मालदीव्स के बीच, हैंड इन हैंड चाइना और इंडिया के बीच में, कुरुक्षेत्र सिंगापुर के साथ, नोमैडिक एलिफेंट मंगोलिया के साथ में, मैत्री एक्सरसाइज थाईलैंड के साथ, Yudh Abhiyash यूएसए के साथ, धर्म गार्जियन जापान के साथ और एक्सरसाइज लामितिये इंडिया और सेशल्स के बीच की जाती है। Now at last this is the question for you. Question क्या है? Exercise Vajra Prahar 2022 has been conducted between India and which country? Vajra Prahar exercise जो है भारत और किस देश के बीच आयोजित की जाती है? जापान, यूएसए, मालदीव्स या फिर फ्रांस? तो इसका राइट आंसर बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में। और मैंने दो क्वेश्चन और आप लोगों से पूछे थे, मुझे अभी भी याद है, ठीक है, तो उनका आंसर कीजिएगा। और इसी के साथ हमारी ये वीडियो आज की यहीं ख़त्म होती है। आई होप आपको पसंद आई हो, और पसंद आई हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much watching the video. जय हिंद।